दोस्तों स्वागत है आपका अर्थिमेटिक कंप्यूटर एजुकेशन सेंटर की कच्छा अभी याल ए-e-e-e-e-e-c आप हमारे अर्थिमेटिक कंप्यूटर egyसुका सेंटर से कोई भी कोर्स कर सकते हैं सभी कोर्स इंतरनेशनशनल डेलेट साइटिफिकेट हैं इसमें डेहर सारी बुकें और नोटस हैं और पेपर, ओनलाइन आईडी, सभी सरकार इनोपरियों के लिए मानतपराथ साइटिफिकेट और कई सारे कोर्स हैं इसके अंदर अभी हमारे इनिक्स कॉंप्यूटर जिविसम सेंटर की 1900 सेंटर प्लस हो चुके हैं आज की तारिक में 19 सा 2019 में तो चली दोस्तो हम बड़ पड़ रहे हैं और वड़े का हमने काफी पार्ट कर चुका है कर चुके हैं कंप्लीट इसके अंदर से होम ऑफिस बटन और इंसर्ट चल रहा है तो इंसर्ट के अंदर से हम इस्टाड करने वाले चार्ट इसमार्ट हमने बता चुके हैं आपको आठ ग्यारा प्रकार के होते हैं दोस्तों एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा रेडर है बवल्स है डॉपनेट है सर्फेस है श्टॉक है एक्जाजर एरिया है एरिया है वार है पाई है लाइन है कॉलम मैक्सिमम कि हम आपको उप्योग करना सिखाएंगे ब दोनों वाइटीकली अपने अपनी पॉजिशनों में सेट हो गई है अब यहां पर हम दोस्तों यह एक मार्क्सी टाइप का है मार्क्सी जो बनती है जैसे हमने यहां लिखा है एच आइन डियाई हिंदी टैप प्रेस करेंगे एम एट एच एस मैक्स और सी ओ एम पी यू ट अब यहां पर अभी को पितने जैसे की तैतेस चालेस और पचास यहां पर साथ पचपन चालेस यहां पर थीस पचपन चुमालेस यहां पर पैंटेस साथ त्रेस यहां 36 कर दीजिया जो भी करना है और इसको कैंसल कर दीजिया अब जैसी आप कैंसल करते हैं तो आपके पास में बाहर क्लिक करेंए कुछ भी नहीं है टूल जैसी हम चार्ट पे आते हैं तो चार्ट टूल्स डिजाइन लेयाउट और फॉर्मेट तो पहले हम डिज सब्जेक्ट में जयदे नंबर लाया है तोАज यहां देयो नंबर दिखा रहा रहा और यह guy gang का क्लर श Лर कौन सा है टो इrhाल Woo पाल है यह हमारे मैस्स मैस्सब्जेक्ट में सबसे जयादे 63 नंबर लाएं फिर इसके वादे हिंदी सब्जेक्ट में राम कितने ला कितने ला यह सारी चीज हम यहां से देख सकते हैं यह चेंज लेखा Change Type चेंज चार्ट टाइप मतलब दूसरे चार्ट के चार्ट को चेंज कर सकते हैं यहाँ पर हमारे दूसरे हो गया है, लिकर हम Ctrl-Z कर से उसी के ऊपर यह भी प्रक्टिकलि करने वाले हैं Ctrl Z, उसी के उपर हम पढ़ने वाले है, Save as Template, मतलब कुछ अच्छी टेंपलेट आपने बना रखी है, तो उसको आप Save as Template के नाम से, Save, आपके नाम से Save कर सकते हैं, जो कि दूसरे भी यूज़ कर सकते हैं, आपनी बड़ चलाया है, तो, वो Template में से अंदर से जाकर, Change Type से जाकर, यहां से Template पर क्लिक करें, यह आपने किसी नाम के Save करिए, तो वहां से निकाल सकते हैं, Select Data, जो आपने Data बनाया है, उसको Select करने के पर क्लिक करिए, Data directly select हो जाएगा, यह देखी इस तरीके से हैं, फिर इसके बाद में Edit, Edit पर क्लिक करिए, तो जो Data बड़ा है, घटा है, इसको बड़ाना है, घटाना है, कुछ Edit करना है, यहां पर जैसे कि, आपको और नाम बढ़ाने हैं, यहां पर इसके नाम मरब 20, 50, 60, यहां पर, English Subject और बड़ाना है, 44, 22, यह देखी हूं, Cancel करती ही जिसको, Edit होके Data, यह देखी, 1 कर वापिस आ गया है, तो इस तरीके से आप उसको Edit कर सकते हैं, यहां से Chart Layout के अंदर क्या है दोस्तों, Complete, मतलब यहां से जो आप मैं Layout में पढ़ाने वाला हूं, वही डारेक इसके बाद में Legend, Number, Number के साथ Table, Table के साथ Color, यह कर यह दोस्तों, मैं आपको पढ़ाऊंगा, किसके अंदर Layout के अंदर, यह सेम, यह पूरा का पूरा जो आपको मैंने अब भी दिखाया है, यह वही का वही आपको, लेकिन फिर भी हम इसको Complete करेंगे, यहां से आता Chart Style, यहां हो आजाते हैं, हम Layout, Layout में देखिए, यहां पर यह दोस्तों कहा, जैसे मैं इस Color पर किलिक करता हूं, तो यहां पर Hindi Select हो गया, मतलब यह किसी Particular Object को Select करना है, जैसे कि मेरे को Vertical Access करना है, तो कौन सा Vertical Access, यह हो गया है, मेरे को, Hindi Math Subject को Color Change करना है, यह Select हो गया है, Format पर यहा आपने यलो कलर देना है, सपोस्तों यलो कलर हो जाएगा, वहां से Color आप चेंज कर सकते हैं, Select करके, कोई भी स्टेल दी उसको Reset मेंच कर सकते हैं, जो आपने दी है, उसके बापिस जैसा, यहां से आप, यह आपने पुराना वीडियो देखा है, दोस्तों यह वही का वही स आप चेंज करना है, इसका Color चेंज कर दीजी, जिस पर आप आप अटिमलर पर क्लिक करेंगे, वह Color आपका, उससे आपके चाट का Color चेंज हो जाएगा, आपको दूसरा देना है, यहां पर आ जाता Save Fill, कोई दूसरा Color देना है, आपको कोई अच्छा Color लग रहा है, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ग्रेडियंट देना चाहते हैं, टेक्चर्स देना चाहते हैं, कोई से फिस वाले देखो, यहां पर यह टेक्चर्स आ गया है, यहां से Save की Outline, Outline आपको मोटी करनी है, पतली करनी है, मेरो को इतनी मोटी देनी है, कलर कॉन सा देना है, आपको Yellow Color देना है, Yellow Color दे दीजिए, यहां सा Save Effect है, यहां से Save में, टेक्स एडिट में सभी कुछ चगे पढ़ाए, सेड हो देना है, सेड हो देने के लिए, पिरी सेड देना है, पिरी सेड देने के लिए, यहाली स्टैल बाहर क्लिक करिया, वो सेड वो सेड में आ जाएंगे, यहां से जो भी आप Change करना चाहते हैं, आप Glow देना चाहते हैं, उसके आइट साइट, इसके आइट साइट देको Glow आ जाएगा, आ गया है, इसके बाद में आप Soft Age देना चाहते हैं, यह लगे नहीं कि चार्ट है आपका, तो यह Soft Age हो जाएगा, फिर इसके बन में वेवल, आप यह को थोड़ा सा Edit होगा आपका, और 3D Rotation, यह 3D Rotation, तो यह धेर सारी Editing हमने इसके अंदर कर चुके हैं, यहापर यह Style हो गया है, इसके बाद में आता है हमारा Tax के लिए, मतलब जितने भी हमने Tax लिखे हैं, जैसे कि Word Art हम पढ़ेंगे आगे, तो सारे Tax डिजाइन में चें आउटलाइन, यहापर Tax की आउटलाइन देनी है, आपको, टेक्स का कलर देना है, और विंडो टेक्स चेंज करना है, यह दोस्तों थोड़ा सा वाई, डिफोल्ट प्रोबलम है, कम्प्यूटर नों थोड़ी सी प्रोबलम आ जाती है, इसलिए रोखना पड़ता है, यहां स पड़ा है, आप कलर चेंज कर दीजी, वाइट कलर हमने कलर हो जाएगा हमारे इसमें देखिए, यहां से यह विए कुछ सब का पड़ा है हमने, रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन देना है, तो सभी चार्टों का नाम जो है, उनका उल्टा रिफ्लेक्शन आपके पास में आ यह सभी कुछ हम पड़ चुके हैं, आप चाहे तो इनका यूज कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर यूज नहीं आता है, यदि मैंने पिक्चर भी दी, तो वो पूरे मेरे चार्ट को कवर कर देगा, तो मैं है इसको कैंसल कर रहा हूँ, हाँ सेब को मैं दिखा सकता हूँ, सेब को ड्रो करके कहीं भी कौर्वर में, यह देखे सेब आजाएगा, मैंने डिलीट वटन से इसको डिलीट कर दिया, अब इसके बाद में आता है हमारा अगले नंबर पर आता है, लियाउट के अंदर ड्रो बोक्स देने के लिए, बीवी पड़ सुके हैं, और आगे आज यह टाइटल नहीं देना है, यहां से इसके बाद में देना है, चार्ट के ऊपर आगया है, नहीं चार्ट नीचे रहे हो चार्ट के ऊपर देना है, तो चार्ट के ऊपर देजिए, चार्ट वोक्स के ऊपर, एक्सिस, यहां से एक्सिस देना है, एक्सिस आजाएगा आपका वार्यिजंटल देना नीच्चे आ गया है वाइटीकर ही देना है वाइटीकर इनिक्स कम्प्यूटर इज्यूकेशन सेंटर यह डाटर टेवल सेंटर में दिखाना है नंबर दोस्तों स्वागत आप सेकेंड पार्ट हम आगे पढ़ेंगे अभी यह पहला पार्ट कम्प्रीट है जैंग जै भारत पावरड भाई एनेक्स कम्प्यूटर एजुकेशन सेंटर आप हमारे अर्थमेटिक कम्प्यूटर एजुकेशन सेंटर एनेक्स कम्प्यूटर सेंटर